आज हम inchi tep ke bare me बताने जा रहे हैं। ये हमारा पाँच मीटर का टेप है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पाँच एम लिखा है, यहाँ भी लिखा है पाँच एम का मतलब होता है पाँच मीटर। तो ये पाँच मीटर का टेप है। अब हम आपको बता रहे हैं जो वन टू ऊपर लिखा हुआ है बड़ा बड़ा, उसको हम एक इंच, दो इंच, तीन इंच, चार इंच इसी तरह करके हमको यहाँ पे आएंगे। हम बारह इंच का ये जो है बारह इंच का एक फुट होता है, जो यहाँ पे ग्यारह, यहाँ पे बारह, यहाँ पे बारह लिखा हुआ ना, ये फिर यहाँ से एक इंच शुरू होता है। तो हम यहाँ पे बारह इंच का एक फुट, उसके बाद चौबीस इंच का दो फुट, ये हो गया आपका छत्तीस, तीन फुट हो गया। इसी तरह हम इसको मापते हैं। जैसे हमारा कोई भी चीज़ ना मापना हो तो हम इसी तरह मापेंगे। एक इंच में कितना सूत होता है। अब हम आपको एक इंच तो क्लियर हो गया। एक इंची में आठ सूत होते हैं। ये जो बड़ी वाली है उसी को हम बोलते हैं एक सूत, दो सूत, तीन सूत, ये हो गया चार सूत। चार सूत में आधी इंच, फिर ये हो गया पाँच सूत, छः सूत, सात सूत, आठ सूत। आठ सूत में होता है हमको एक इंची। तो ये जो बड़ी वाली लाइनिंग है उसी को, अब उससे ज़्यादा बड़ी लाइनिंग है तो यहाँ पे हो गया आधे इंच हो गया। तो इसी तरह करके हमको मापना है। तो ये तो क्लियर हो गया आपको एक इंची और एक इंची में कितने सूत होते हैं, तो आठ सूत होते हैं और बारह इंची का एक फुट होता है। तो इतना क्लियर हो गया। एक फुट छः सूत का हमको प्लाई काटना हो या बोर्ड काटना हो तो हम इसी तरह सूत का माप करेंगे। एक सूत, दो सूत, तीन सूत, चार सूत, पाँच सूत, छः सूत। तो हम छः सूत, ये जो है छोटी छोटी लाइनें, ये जो छोटी छोटी लाइनें हैं इसमें आधी सूत अगर काटना हो हमको अढ़ाई सूत, तो हम क्या करेंगे, सात इंची हो गया हमको सात इंची अढ़ाई सूत। तो एक सूत, दो सूत, और ये छोटी वाली लाइनिंग है तो हमको ये हो गया अढ़ाई सूत। अब ये पूरा होगा तो तीन सूत हो जाएगा, ये चार सूत। अगर हमको साढ़े सात इंची के काटना हो तो ये क्या होगा, सात इंची चार सूत। तो यहाँ से हम गिनती करेंगे। अगर बड़ी वाली लाइनिंग करेंगे तो चार सूत, अगर छोटी वाली लाइनिंग करेंगे तो आठ सूत हमको नापना पड़ेगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो ये छोटी और बड़ी दोनों मिलाकर अगर हम मापते हैं तो हमको आठ गो लाइनिंग मापेंगे तो हमारा होगा आधा इंची यानी चार सूत।
और इसी तरह करके हमारा ये कितने लाइनिंग है, सोलह। तो सोलह लाइनिंग को हम अगर गिनती करेंगे तो हमारा सोलह लाइनिंग का होता है एक इंची, और इसको हम बोलते हैं एक सूत, दो सूत, तीन सूत, चार सूत, पाँच सूत, छः सूत, सात सूत, आठ सूत। तो इसी तरह हमको मापना होता है। तो इन एक इंच का होता है आठ सूत, तो बारह इंची का होगा हमारा एक फुट, चौबीस इंच का दो फुट, छत्तीस इंच का तीन फुट। इतना क्लियर हो गया आपको। अब बताते हैं हम आपको इसमें एम एम। एक सेंटीमीटर में होता है हमारा दस एम एम, दो सेंटीमीटर में बीस एम एम, तीन सेंटीमीटर में तीस एम एम, चार सेंटीमीटर में चालीस एम एम, पाँच सेंटीमीटर में पचास एम एम, छः सेंटीमीटर में साठ एम एम, सात सेंटीमीटर में सत्तर एम एम, आठ सेंटीमीटर में अस्सी एम एम और नौ सेंटीमीटर में नब्बे एम एम, दस सेंटीमीटर में सौ एम एम। तो ये हमारा बिजली का जब काम करते हैं उसमें यूज किया जाता है। और ये जो ऊपर वाला हम बताए थे एक इंची, दो इंची, तीन इंची, चार इंची, पाँच इंची, छः इंची, एक फुट, ये प्लाई बोर्ड का काम हो गया जो carpenter लोग इसको यूज करते हैं। ये carpenter लोग यूज करते हैं, इंची से मापते हैं और सूत से मापते हैं। अब ये हम बता रहे हैं जो इलेक्ट्रिक का जो काम करते हैं उसमें ये कब मापते हैं। तो हमारा ये होता है, ये हो गया हमारा दस सेंटीमीटर का होता है सौ एम एम, बीस सेंटीमीटर का होता है दो सौ एम एम, तीस सेंटीमीटर में होता है तीन सौ एम एम, चालीस सेंटीमीटर में होता है चार सौ एम एम, पचास सेंटीमीटर में होता है पाँच सौ एम एम, साठ सेंटीमीटर में होता है छः सौ एम एम, सत्तर सेंटीमीटर में होता है सात सौ एम एम, अस्सी सेंटीमीटर में होता है आठ सौ एम एम, नब्बे सेंटीमीटर में होता है नौ सौ एम एम, सौ सेंटीमीटर में होता है एक हज़ार एम एम। कपड़े मापने के लिए हम लोग को क्या चीज़ का यूज करना पड़ता है, मीटर से हम कपड़े मापते हैं। तो एक मीटर में कितना इंच होता है, उनचालीस इंच का एक मीटर होता है। एक हज़ार एम एम का उनचालीस इंची होता है, होता है सौ सेंटीमीटर का उनचालीस इंची होता है। ये दोनों लाइनिंग सेम है, एक में ही है लगा हुआ। हमको आधा मीटर अगर कपड़े का माप लेना हो तो साढ़े उन्नीस इंच होता है। तो हमको यहाँ पे साढ़े उन्नीस पे यहाँ पे जो है चार सूत, उन्नीस इंची चार सूत पे हमको आधा मीटर हो गया।
एक सूत, दो सूत, तीन सूत और ये बड़ी वाली लाइनिंग चार सूत। तो चार सूत पे हमको हो गया साढ़े उन्नीस इंची, मतलब हो गया हमारा आधा मीटर। अब इससे भी कम करना है, ये हो गया हमारा नौ इंच। हमको कितना चाहिए, एक मीटर का चौथा भाग। तो चौथा भाग हमारा हो गया नौ इंची। एक सूत, दो सूत, तीन सूत, चार सूत, पाँच सूत, छः सूत। नौ इंची छः सूत को मिलाकर हो जाएगा चौथा भाग का जो एक हिस्सा बचता है वो होता है आधा मीटर से आधा। तो आपको इस वीडियो में सब तो हम बता दिए, क्लियर है। फिर से एक बार हम बता दे रहे हैं कि एक इंच में आठ सूत होता है और इसमें जो छोटी छोटी लाइनिंग है ये कितना होता है, सोलह होता है। एक यहाँ से लेकर यहाँ तक में सोलह लाइनिंग। तो ये एक सूत हो है जो ये बड़ी वाली लाइनिंग, उसमें जो है छोटी वाली लाइनिंग वो आधी सूत है। तो ये आधी सूत हो गया एक सूत, फिर ये डेढ़ सूत, दो सूत, ये हो गया हमारा अढ़ाई सूत, ये तीन सूत, ये साढ़े तीन सूत, ये चार सूत। चार सूत में आधी इंच हो गया, फिर साढ़े पाँच सूत, छः सूत, साढ़े छः सूत, सात सूत, साढ़े सात सूत, अब यहाँ हो गया आठ सूत। आठ सूत में एक इंची होता है और छोटी वाली जो लाइनिंग है वो सोलह होता है। बारह इंच में एक फीट होता है, इतना क्लियर है। और ये दस एम एम में एक सेंटीमीटर होता है, बीस एम एम में दो सेंटीमीटर, तीस एम एम में तीस सेंटीमीटर। तो इस तो एम एम भी हम समझा दिए आपको। और कपड़े मापने के लिए उनचालीस इंच का एक मीटर होता है, ये उनचालीस इंच का एक मीटर। तो बस हम इस वीडियो को समाप्त।